नमस्कार। श्रीमद् Valmiki Ramayan अखंड पाठ में आज हम पढ़ रहे हैं षड्विंश अर्थात छब्बीसवां सर्ग युद्धकांड से। आज के सर्ग में है रावण के गुप्तचर सारण का लंका लौटकर उसे पृथक पृथक वानर यूथपतियों का परिचय देना। तो चलिए प्रारंभ करते हैं आज का पाठ। तद्वचः सत्यम क्लीबं सारणेनाभिभाषितं निशम्य रावणो राजा प्रत्यभाषत सारणम्। यदि मामभियुञ्जीरन् देवगन्धर्वदानवाः नैव सीतामहं दद्यां सर्वलोकभयादपि। त्वं तु सौम्य परित्रस्तो हरिभिः पीडितो भृशं प्रतिप्रदानमद्यैव सीतायाः साधु मन्यसे। को हि नाम सपत्नो माँ समरे जेतुमर्हति इत्युक्त्वा परुषं वाक्यं रावणो राक्षसाधिपः। आरुरोह ततः श्रीमान् प्रासादमहिमपाण्डुरं बहुतालसमुत्सेधं रावणोऽथ दिदृक्षया।
तो शुक और सारण रावण के ये गुप्तचर लंका लौट चुके हैं और उनके वो सच्चे और जोशीले शब्द रावण ने सुने हैं और फिर रावण सारण से कुछ इस प्रकार कहता है। यदि देवता गंधर्व और दानव भी मुझसे युद्ध करने आ जाएँ और समस्त लोक भय दिखाने लगे तो भी मैं सीता को नहीं दूँगा। हे सौम्य, जान पड़ता है कि तुम्हें बंदरों ने बहुत तंग किया है। इसी से भयभीत होकर तुम आज ही सीता को लौटा देना ठीक समझने लगे हो। भला कौन ऐसा शत्रु है जो समरांगण में मुझे जीत सके? ऐसा कठोर वचन कहकर राक्षस राज रावण वानरों की सेना का निरीक्षण करने के लिए अपनी कई ताल ऊँची और बर्फ़ के समान श्वेत रंग की अट्टालिका पर चढ़ गया। ताभ्याम चराभ्याम सहितो रावणः क्रोधमूर्छितः। पश्यमानः समुद्रं तं पर्वतांश्च वनानि च। ददर्श पृथिवीदेशं सुसम्पूर्णं प्लवङ्गमैः। तदपारमसह्यं च वानराणां महाबलम्। आलोक्य रावणो राजा परिपप्रच्छ सारणम्। येषां के वानराः मुख्याः के शूराः के महाबला। के पूर्वमभिवर्तन्ते महोत्साहाः समन्ततः। केषां शृणोति सुग्रीवः के वायूथपयूथपाः। सारणाचक्ष्व मे सर्वं किं प्रभावाः प्लवङ्गमाः। सारणो राक्षसेन्द्रस्य वचनं परिपृच्छतः।
रावण उस समय क्रोध से तमतमा उठा था। उसने उन दोनों गुप्तचरों के साथ जब समुद्र, पर्वत और वनों पर दृष्टिपात किया, तब पृथ्वी का सारा प्रदेश वानरों से भरा दिखाई दिया। वानरों की वह विशाल सेना अपार और असह्य थी। उसे देखकर राजा रावण ने सारण से पूछा, सारण, इन वानरों में कौन-कौन से मुख्य हैं? कौन शूरवीर हैं और कौन बल में बहुत बढ़े चढ़े हैं? कौन कौन से वानर महान उत्साह से संपन्न होकर युद्ध में आगे आगे रहते हैं? सुग्रीव किन की बातें सुनते हैं और कौन यूथपतियों के भी यूथपति हैं? सारण, ये सारी बातें मुझे बताओ। साथ ही यह भी कहो कि उन वानरों का प्रभाव कैसा है। इस प्रकार पूछते हुए राक्षस राज रावण का वचन सुनकर मुख्य मुख्य वानरों को जानने वाले सारण ने उन वानरों का परिचय देते हुए कहा,
आबभाषे अथ मुख्यज्ञो मुख्यांस्तत्र वनौकसः। एष योऽभिमुखो लङ्कां नर्दंस्तिष्ठति वानरः। यूथपानां सहस्राणां शतेन परिवारितः। यस्य घोषेण महता स प्राकारा स तोरणा। लङ्का प्रतिहता सर्वा स शैलवनकानना। सर्वशाखा मृगेन्द्रस्य सुग्रीवस्य महात्मनः।
बलाग्रे तिष्ठते वीरो नीलो नामैष यूथपः। बाहु प्रगृह्य यः पद्भ्यां महीं गच्छति वीर्यवान्। लङ्कामभिमुखः कोपाद्भीक्ष्णं च विजृम्भते। गिरिशृङ्गप्रतीकाशः पद्मकिञ्जल्कसन्निभः। स्फोटयत्यति संरब्धो लाङ्गूलं च पुनः पुनः। यस्य लाङ्गूलशाब्देन स्वनन्ति प्रदिशो दश। एष वानरराजेन सुग्रीवेणाभिषेचितः। युवराजो अङ्गदो नाम त्वामाह्वयति संयुगे।
तो सारण अब रावण के पूछने पर मुख्य मुख्य वानरों का परिचय दे रहा है। दूर उसी अट्टालिका पर से ही रावण को दिखाते हुए राम की सेना सारण कहता है कि महाराज वो देखिए, यह जो लंका की ओर मुख करके खड़ा है और गरज रहा है, एक लाख यूथपों से घिरा हुआ है तथा जिसकी गर्जना के अत्यंत गंभीर घोष से परकोटे, दरवाजे, पर्वत और वनों के सहित सारी लंका प्रतिहत हो गूंज उठी है, इसका नाम नील है। यह वीर यूथपतियों में से एक है। समस्त वानरों के राजा महामना सुग्रीव की सेना के आगे यही खड़ा होता है। और जो पराक्रमी वानर दोनों उठी हुई बाहों को एक दूसरी से पकड़कर दोनों पैरों से पृथ्वी पर टहल रहा है, लंका की ओर मुख करके क्रोधपूर्वक देखता है और बारंबार अंगड़ाई लेता है, जिसका शरीर पर्वत शिखर के समान ऊँचा है, जिसकी कांति कमल केसर के समान सुनहले रंग की है, जो रोष से भरकर बारंबार अपनी पूंछ पटक रहा है तथा जिसकी पूंछ के पटकने की आवाज से दसों दिशाएँ गूंज उठती हैं, यह युवराज अंगद है। वानर राज सुग्रीव ने इसका युवराज के पद पर अभिषेक किया है। यह अपने साथ युद्ध के लिए आपको ललकारता है। वालिनः सदृशः पुत्रः सुग्रीवस्य सदा प्रियः। राघवार्थे पराक्रान्तः शक्रार्थे वरुणो यथा। एतस्य सा मतिः सर्वा यदृष्टा जनकात्मजा। हनुमता वेगवता राघवस्य हितैषिणा। बहूनि वानरेन्द्राणामेष यूथानि वीर्यवान्। परिगृह्याभियाति त्वां स्वेनानीकेन मर्दितुम्।
अनुवालिसुतस्यापि बलेन महतावृतः। वीरस्तिष्ठति संग्रामे सेतुहेतुरयं नलः। ये तु विष्टभ्य गात्राणि क्ष्वेडयन्ति नदन्ति च। उत्थाय च विजृम्भन्ते क्रोधेन हरिपुङ्गवाः। एते दुष्प्रसहा घोराश्चण्डाश्चण्डपराक्रमाः। अष्टौ शतसहस्राणि दशकोटिशतानि च। य एनमनुगच्छन्ति वीराश्चन्दनवासिनः।
तो अंगद के बारे में अब आगे और बताते हुए कहता है सारण कि यह बाली का पुत्र है और अपने पिता के समान ही बलशाली भी है। सुग्रीव को यह सदा ही प्रिय है। जैसे वरुण इंद्र के लिए पराक्रम प्रकट करते हैं, उसी प्रकार यह श्री रामचंद्र जी के लिए अपना पुरुषार्थ प्रकट करने के लिए उद्यत रहता है। श्री रघुनाथ जी का हित चाहने वाले वेगशाली हनुमान जी ने जो यहाँ आकर जनक नंदिनी सीता का दर्शन किया था, उसके भीतर इस अंगद की ही सारी बुद्धि काम कर रही थी। पराक्रमी अंगद वानर शिरोमणियों के बहुत से यूथ लिए अपनी सेना के साथ आपको कुचल डालने के लिए चला आ रहा है। अंगद के पीछे संग्राम भूमि में जो वीर विशाल सेना से घिरा हुआ खड़ा है, इसका नाम है नल, और यही सेतु निर्माण का प्रधान हेतु है। जो अपने अंगों को सुस्थिर करके सिंहनाद करते और गरजते हैं तथा जो कपिश्रेष्ठ वीर अपने आसनों से उठकर क्रोधपूर्वक अंगड़ाई लेते हैं, इनके वेग को सह लेना अत्यंत कठिन है। ये बड़े भयंकर, अत्यंत क्रोधी और प्रचंड पराक्रमी हैं। इनकी संख्या दस अरब और आठ लाख है। ये सब वानर तथा चंदन वन में निवास करने वाले वीर वानर इस यूथपति नल का ही अनुसरण करते हैं। यह नल भी अपनी सेना द्वारा लंकापुरी को कुचल देने का हौसला रखता है।
एषैवाशंसते लङ्कां स्वेनानीकेन मर्दितुं श्वेतो रजतसङ्काशश्चपलो भीमविक्रमः। बुद्धिमान् वानरः शूरस्त्रिषु लोकेषु विश्रुतः। तूर्णं सुग्रीवमागम्य पुनर्गच्छति वानरः। विभजन् वानरीं सेनामनेकानि प्रहर्षयन्। यः पुरा गोमती तीरे रम्यं पर्येति पर्वतम्। नाम्ना संरोचनो नाम नानानगयुतो गिरिः। तत्र राज्यं प्रशास्त्येष कुमुदो नाम यूथपः।
योऽसौ शतसहस्राणि सहर्षं परिकर्षति। यस्य वाला बहुव्यामा दीर्घलाङ्गूलमाश्रिताः। ताम्राः पीताः सिताः श्वेताः प्रकीर्णा घोरदर्शनाः। अदीनो वानरश्चण्ड सङ्ग्राममभिकाङ्क्षति। एषोऽप्याशंसते लङ्कां स्वेनानीकेन मर्दितुम्।
आगे कहता है अंगद कि ये जो चांदी के समान सफेद रंग का चंचल वानर दिखाई देता है, इसका नाम श्वेत है। यह भयंकर पराक्रम करने वाला, बुद्धिमान, शूरवीर और तीनों लोकों में विख्यात है। श्वेत बड़ी तेजी से सुग्रीव के पास आकर फिर लौट जाता है। यह वानरी सेना का विभाग करता है और सैनिकों में हर्ष तथा उत्साह भरता है। गोमती के तट पर जो नाना प्रकार के वृक्षों से युक्त संरोचन नामक पर्वत है, उसी रमणीय पर्वत के चारों ओर जो पहले विचरा करता था और वहीं अपने वानर राज्य का शासन करता था, वही यह कुमुद नामक यूथपति है। वह जो लाखों वानर सैनिकों को सहर्ष अपने साथ खींचे लाता है, जिसकी लंबी दुम में बहुत बड़े बड़े लाल, पीले, भूरे और सफेद रंग के बाल फैले हुए हैं और देखने में बड़े भयंकर हैं, तथा जो कभी दीनता न दिखाकर सदा युद्ध की ही इच्छा रखता है, उस वानर का नाम चंड है। यह चंड भी अपनी सेना द्वारा लंका को कुचल देने की इच्छा रखता है।
यस्त्वेष सिंह संकाशः कपिलो दीर्घकेसरः निभृतः प्रेक्षते लङ्कां दिधक्षन्निव चक्षुषा। विन्ध्यं कृष्णगिरिं सह्यं पर्वतं च सुदर्शनं राजन् सततमध्यास्ते स रम्भो नाम यूथपः। शतं शतसहस्राणां त्रिंशच्च हरिपुङ्गवाः यं यान्तं वानराघोराश्चण्डाश्चण्डपराक्रमाः। परिवार्यानुगच्छन्ति लङ्कां मर्दितुमोजसा। यस्तु कर्णौ विवृणुते जृम्भते च पुनः पुनः। न तु संविजते मृत्योर्न च सेनां प्रधावति। प्रकम्पते च रोषेण तिर्यक् च पुनरीक्षते। पश्य लाङ्गूलविक्षेपं क्ष्वेडत्येष महाबलः।
महाजवो वीतभयो रम्यं साल्वेयपर्वतम्। राजन सततमध्यास्ते शरभो नाम यूथपः। एतस्य बलिनः सर्वे विहारा नाम यूथपाः। राजन शतसहस्राणि चत्वारिंशत्तथैव च।
आगे कहता है सारण कि राजन, जो सिंह के समान पराक्रमी और कपिल वर्ण का है, जिसकी गर्दन में लंबे लंबे बाल हैं और जो ध्यान लगाकर लंका की ओर इस प्रकार देख रहा है मानो इसे भस्म कर देगा, वह रंभ नामक यूथपति है। वह निरंतर विंध्य, कृष्णगिरी, सह्य और सुदर्शन आदि पर्वतों पर रहा करता है। जब वह युद्ध के लिए चलता है उस समय उसके पीछे एक करोड़ तीस श्रेष्ठ भयंकर अत्यंत क्रोधी और प्रचंड पराक्रमी वानर चलते हैं। वे सब के सब अपने बल से लंका को मसल डालने के लिए रंभ को सब ओर से घेरे हुए आ रहे हैं। जो कानों को फैलाता है और बार-बार जम्हाई लेता है, मृत्यु से भी नहीं डरता है और सेना के पीछे न जाकर अर्थात सेना का भरोसा न करके अकेले ही युद्ध करना चाहता है, रोष से कांप रहा है, तिरछी नजर से देखता है और पूंछ फटकार कर सिंहनाद करता है। इसका नाम है शरभ। देखिए यह महाबली वानर कैसी गर्जना करता है। इसका वेग महान है, भय तो इसे छू तक नहीं गया है राजन। यह यूथपति शरभ सदा रमणीय साल्वेय पर्वत पर निवास करता है। इसके पास जो यूथपति हैं उन सब की विहार संज्ञा है, यानी कि वो विहार कहलाते हैं। बड़े बलवान हैं वो और उनकी संख्या एक लाख चालीस हजार है।
यस्तु मेघ इवाकाशं महानावृत्य तिष्ठति मध्ये वानरवीराणां सुराणामिव वासवः। भेरीणामिव सन्नादो यस्यैष श्रूयते महान् घोषः शाखा मृगेन्द्राणां सङ्ग्राममभिकाङ्क्षताम्। एष पर्वतमध्यास्ते पर्यात्रम् अनुत्तमं युद्धे दुष्प्रसहो नित्यं पनसो नाम यूथपः। एनं शतसहस्राणां शतार्धं पर्युपासते। यूथपायूथप श्रेष्ठं येषां यूथानि भागशः। यस्तु भीमां प्रवल्गन्तीं चमूं तिष्ठति शोभयन् स्थितां तीरे समुद्रस्य द्वितीय इव सागरः। एष।
दर्दुरसङ्काशो विनतो नाम यूथपः पिबंश्चरति यो वीणां नदीनामुत्तमां नदीम्।
अब जो विशाल वानर मेघ के समान आकाश को घेरे हुए खड़ा है तथा वानर वीरों के बीच में ऐसा जान पड़ता है जैसे देवताओं में इंद्र हो, युद्ध की इच्छा वाले वानरों के बीच में जिसकी गंभीर गर्जना ऐसी सुनाई देती है मानो बहुत सी भेरियों का तुमुल नाद हो रहा हो, तथा जो युद्ध में दुस्सह है वह पनस नाम के प्रसिद्ध यूथपति है। यह पनस परम उत्तम परियात्र पर्वत पर निवास करता है। यूथपतियों में श्रेष्ठ पनस की सेवा में पचास लाख यूथपति रहते हैं, जिनके अपने अपने यूथ अलग अलग हैं। जो समुद्र के तट पर स्थित हुई उस उछलती कूदती भीषण सेना को दूसरे मूर्तिमान समुद्र की भांति सुशोभित करता हुआ खड़ा है, वह दरदुर पर्वत के समान विशालकाय वानर विनत नाम से प्रसिद्ध यूथपति है। वह नदियों में श्रेष्ठ वेणा नदी का पानी पीता हुआ विचरता है। साठ लाख वानर उसके सैनिक हैं।
षष्टिः शतसहस्राणि बलमस्य प्लवङ्गमाः त्वामाह्वयति युद्धाय क्रोधनो नाम वानरः। विक्रान्ता बलवन्तश्च यथा यूथानि भागशः। यस्तु गैरिकवर्णाभं वपुः पुष्यति वानरः। अवमत्य सदा सर्वान् वानरान् बलदर्पितः। गवयो नाम तेजस्वी त्वां क्रोधादभिवर्तते। एनं शतसहस्राणि सप्ततिः पर्युपासते। एषैवाशंसते लङ्कां स्वेनानीकेन मर्दितुम्। एते दुष्प्रसहा वीरा येषां संख्या न विद्यते। यूथपा यूथपश्रेष्ठास्तेषां यूथानि भागशः।
अब अगले यूथपति का वर्णन करते हुए कहते हैं सारण कि जो युद्ध के लिए सदा आपको ललकारता रहता है तथा जिसके पास बल विक्रमशाली अनेक यूथपति रहते हैं और उन यूथपतियों के पास पृथक पृथक बहुत से यूथ हैं, वह क्रोधन नाम से प्रसिद्ध वानर है।
वह जो गेरू के समान लाल रंग के शरीर का पोषण करता है, उस तेजस्वी वानर का नाम गवय है। उसे अपने बल पर बड़ा घमंड है। वह सदा सब वानरों का तिरस्कार किया करता है। देखिए कितने रोष से वह आपकी ओर बढ़ा आ रहा है। इसकी सेवा में सत्तर लाख वानर रहते हैं। यह भी अपनी सेना के द्वारा लंका को धूल में मिला देने की इच्छा रखता है। और ये सारे के सारे वानर दुस्सह वीर हैं। इनकी गणना करना भी असंभव है। यूथपतियों में श्रेष्ठ जो यूथप हैं, उन सब के भी अलग अलग यूथ हैं। इस तरह से देखा जाए तो श्री राम की सेना अपार है, असंख्य है। और सारी की सारी सेना सब साथ मिलकर लंका पर आक्रमण करने के लिए, उस पर विजय पाने के लिए आतुर है। तो सारण द्वारा श्री राम की सेना के इस वर्णन के साथ ही श्री वाल्मीकि निर्मित आर्ष रामायण आदि काव्य के युद्ध कांड में हम ये छब्बीसवां सर्ग यहाँ पर पूरा करते हैं। इत्यार्षे श्रीमद् रामायणे वाल्मीकिये आदि काव्ये युद्धकांडे षड्विंशः सर्गः। ॐ श्री सीतारामचन्द्राभ्यां नमः।